ां् हां व्याज ही आप अब अब्भेयास तीन द्सने दो देखेंगे जो आपका जोडसे संबंधित इबार्थी प्रस्ण याउस इसके साधे सभाजś जो हैं जोडसे संबंधित इबार्थी प्रस्ण हैं जोर से समझने ती बारती प्रस्मों को आप कैसे जानेंगे इसके लिए आप ध्यान दें जैसे माली जीए आपको कोई शवाल ऐसा मिलता जिसमें आपको देविया जा कि एक विद्याले में माली जीए कोई शवाल है कि एक विद्याले में तीन हजार चार्सों चार्विश छात्र हैं और दोजा तीन सव पच्छपन चार्था हैं अब आप से अगर उस सवाल में यह पुछा जाता है कि उस विद्याले के पुल छात्राउं की संख्या बताएं तो ऐसी श्रिति में आप ज़्या करते हैं उस सवाब को दोनों की संख्या हो जोड़ जाता हैं यह च्छे च्छा में लेते हैं जब लेते हैं जिए च्छाच्रव संख्या हो जाती। जैसे जब हम इसको जोड़ते हैं तो छे और पांच ग्यार एक हासिले पांच और दो साथ और एक आठ चार और तीन साथ तीन और दो पांच तो उस विद्याला में प्रोटल छात्रों की जो संख्या होती है वह जाता है आपका 5781 तो सबसे पहले आप यह जालेंगे कि जो जोड़ से संबंदित इपार्थी प्रस्म होते हैं उस प्रस्म के अंत में यह आप से पूछा जाएगा कि कुल कितना हुआ उसमें उस सवाल में आपको दो या तीन संख्याएं मिलेंगी और लाट में यह पूछता है नहीं कुल कितना हुआ प्रोईशिस किति में आप उसको जोड़ देंगे जैसे अब हम किताब के आधार पे राणा को दे रहे हैं उसको समय दिए जैसे इसमें दिया है चौथा सवाल यह दिया है कि एक बाग में 40536 एक बाग में 40536 आम के पेड़ हैं 36,580 केले हैं 36,580 यह केले हैं तथा 82,750 यह पपीते हैं अब यह कह रहा है इसे बाग में कुल कितने पेड़ हैं कुल कितने फन हैं तो मैं आसको बताया था लाश्ट में जब आपकर स्नके लाश्ट में चलेंगे तो हम आप से कुचे रहे हैं कि कुल कितना हुआ कुल कितने हैं तो ऐसी हिस्थिति में आप क्या करते हैं सभी पौधों का योग कर देंगे तो आपको टोटल संख्या बागु हो जाएगी इसको हम जोड़ देते हैं यह जाता है आपका छे आठ और तीन ग्यार और पांच शोलर छे हासिले पांच पांच दस और साथ सत्रा और एक अठ्थार को आठ हासिलेग छे और दो आठ और एक नव आठ तेनी ग्यार और चाथ पंद्र यह जो है उस्वाग में कुल थनों की कुल पेड़ों की संख्या बढ़ाती हैं तो इसलिए आपको मैंने दो उजान बताया अब कल जो है आपका लेशन तीन दसनुनों दो जो है यह वार्सेट पर भेद दिया जाएगा और उसको आप फुद हल करेंगे उसमें अगर किसी कटाल की आपको दिक्कत आती है उसको आप बताईए और उसको फेयर कापी परही हो है यह तर